Hello everyone, welcome back to my YouTube channel once again. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लोबेटा जीएम क्रीम के बारे में। इसकी पूरी जानकारी दी गई है, तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहे ताकि आप इसका लाभ उठा सकें। तो चलिए एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले जानेंगे क्लोबेटा जीएम जो आप, आप मार्केट से खरीदते हैं तो कुछ इस तरीके का होता है। तो इसमें जो है क्लोबेटा जीएम में पांच तरीके का सॉल्ट पाया जाता है। पांच कौन कौन से सॉल्ट होते हैं? पहला क्या होता है क्लोबेटासोल, दूसरा क्या होता है नियोमाइसिन सल्फेट, दूसरा क्या होता है, तीसरा होता है माइकोनाजोल, चौथा होता है जिंक और चौथा पांचवा होता है बोरेक्स। क्लियर है? तो ये पांच जो है सॉल्ट होते हैं, पांचों का अलग अलग काम होता है। देखिए यहाँ पर जो क्लोबेटासोल है ना, एक तरह का क्या है, स्टेरॉयड है। स्टेरॉयड के काम क्या होता है, जो भी आपके स्किन में redness है, swelling है, itching है और भी बहुत सारे इन्फ्लामेशन जैसे कंडीशन है, तो उस चीज़ को रिड्यूस करने का काम कौन करता है, क्लोबेटासोल। क्लियर है? दूसरा जो है हमारा जो सॉल्ट है वो क्या है, नियोमाइसिन। नियोमाइसिन एक तरह का क्या है, एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक का क्या काम होता है कि जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन कॉज कर रहे होते हैं बैक्टीरियाज, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो बैक्टीरियाज होते हैं, उनको मारने का कौन काम करता है, नियोमाइसिन। तीसरा होता है माइकोनाजोल, जो कि क्या है, एंटी फंगल है। इसका क्या काम होता है कि जो भी फंगल इन्फेक्शन आपके स्किन में है उसको क्या करता है, ये रिड्यूस करने का काम करता है। कौन, माइकोनाजोल। और जिंक ऑक्साइड और बोरेक्स, ये दोनों इसेंशियल एलिमेंट्स है आपकी स्किन के लिए। तो ये सब पांचों मिलकर के ओवरऑल आपके स्किन को क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं। आपके जहाँ पर itching है, redness है, swelling है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन और फंगल इन्फेक्शन है, तो उस चीज़ को क्या करना है, ट्रीट करने का काम करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये जो है लैबोरेट फार्मास्यूटिकल इंडिया कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। बात करते हैं सॉल्ट की कंपोजिशन का। जैसे आपको मैंने अभी बताया, इसमें पांच तरीके का सॉल्ट होता है। पांच पांच कौन कौन से होते हैं? पहला क्या होता है, क्लोबेटासोल, दूसरा क्या होता है, नियोमाइसिन सल्फेट, तीसरा क्या होता है, माइकोनाजोल, और चौथा होता है जिंक, और पांचवा होता है बोरेक्स। तो ये सॉल्ट का कंपोजिशन आपको क्लियर है। देखिए इसका यूजेस की बात कर लेते हैं, इसका क्या इस्तेमाल है। तो स्किन के इन्फेक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है? जैसा कि आपको मैंने डिस्कस किया, अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, कुछ इस तरीके से फंगल इन्फेक्शन आपकी स्किन पे दिख रहा होगा, ये रिंग वॉर्म का कंडीशन है। ये क्या है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या फिर फंगल इन्फेक्शन हो, उसके ग्रोथ को क्या करना है, रोकने का काम कौन करता है, क्लोबेटासोल जीएम। क्लियर है? बात करते हैं हम लोग ये ए, कितना समय लग सकता है। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, you should use the medicine for a long as is prescribed. जितने लंबे समय तक के लिए आपको इसको प्रिस्क्राइब किया गया है, आपको इसको इस्तेमाल करना ही करना है। ठीक है? अगर आपका सिम्टम्स डिसअपियर हो गया, यानी कि गायब हो चुका है, उस कंडीशन में भी आपको इसको लगाना ही लगाना है। क्यों? क्योंकि इसका सिम्टम्स पूरे तरीके से डिसअपियर ना हुआ हो तो वापस से वो सिम्टम्स आ सकते हैं आपकी स्किन में। क्लियर है?
They may come back. Clear है? अब देखिए ये दिनों से लेकर के हफ्तों तक का समय लग सकता है इसको ट्रीट करने में, कंप्लीटली क्योर होने में, माने पूरे तरीके से सही होने में। ये डिपेंड करता है इन्फेक्शन के कंडीशन पे कि इन्फेक्शन किस तरीके का है, उस कंडीशन पे डिपेंड करता है। क्लियर है? तो सेवरल वीक्स से लेकर के और डेज तक का समय लग सकता है कंप्लीटली क्योर होने में। आपको इसको लगातार बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, एक बैग नहीं छोड़ना है। इसको क्या करना है कि ओकेजनली लगाते रहना है ताकि इसके सिम्टम्स क्या हो वापस से ना आए। क्लियर है? समझ पा रहे हैं? देखिए आ, आगे हम लोग बात करने वाले हैं साइड इफेक्ट। इसका क्या क्या साइड इफेक्ट होने वाला है। साइड इफेक्ट जैसे कि कुछ ऐसे साइड इफेक्ट होते हैं जिसको आपको कोई मेडिकल अटेंशन देने की ज़रूरत ही नहीं है। वो क्या होता है, बॉडी के साथ एडजस्ट हो जाते हैं। अगर आप उसको पर्टिकुलर क्रीम को इस्तेमाल करना बंद कर देते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि वो वापस सिम्टम्स क्या हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। तो कुछ ऐसे साइड इफेक्ट है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जहाँ पर आप अप्लाई कर रहे होते हैं वहाँ का स्किन क्या हो जाएगा, थिनिंग यानी कि पतला हो जाएगा। क्लियर है? जहाँ आप अप्लाई कर रहे होते वहाँ पे burning sensation, इरिटेशन, itching और redness जैसी कंडीशन आती है। तो जहाँ पर आप अप्लाई कर रहे हो वहाँ पर खुजली होगा, itching होगा और भी बहुत सारे समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। और लास्ट बात यह है कि dryness यानी कि सूखापन, जहाँ आप लगाओगे वहाँ पे क्या होगा, सूखापन आपको देखने को मिला होगा। ठीक है, तो होपफुली मेरे वीडियो से आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिला होगा। Thank you for watching. फिर मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।